अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, hello and welcome to another interesting vlog. आज का व्लॉग है Warangal शहर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं ये Warangal शहर का रोड व्यू है। Warangal शहर जो कि INDIA के Telangana स्टेट में है, ये Telangana का सबसे बड़ा दूसरा शहर है। जी हाँ, पहला शहर तो HYDERABAD है जो कि Telangana का कैपिटल है, और नेक्स्ट बिगेस्ट लार्जेस्ट CITY है Warangal. आज हम Warangal के बारे में कुछ चीज़ें जानने की कोशिश करते हैं। Warangal जिसको पहले ORUGALLU कहा जाता था, ORUGALLU के माने है एक पत्थर, और Warangal को रूल किया था Kakatiya DYNASTY. उस वक्त Warangal Kakatiya DYNASTY का कैपिटल भी रह चुका है। और Warangal की पॉपुलेशन तकरीबन 10 लाख के आसपास है। Warangal में बहुत सारे टूरिस्ट अट्रैक्शन प्लेसेस है, जैसा कि थाउजेंड पिलर टेम्पल है, किला Warangal है, रामप्पा टेम्पल है, और Warangal में कई सारे lakes है, भद्रकाली लेक है, वड्डापल्ली लेक है, और Warangal जो है SMARTCITY में भी सेलेक्ट किया गया है। और Warangal का जो डेवलपमेंट है काफ़ी तेज़ी से हो रहा है। यहाँ पे एजुकेशन काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आपको एनआईटी है जो कि इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट है, वेरी फेमस और बहुत अरसों से है। तकरीबन 1959 में वो इस्टेब्लिश हुआ था एनआईटी। यहाँ पे हर जगह से, INDIA के हर स्टेट से और बाहर मुल्कों से भी यहाँ पे स्टूडेंट्स आते हैं पढ़ाई करने के लिए। और यहाँ पे Kakatiya मेडिकल कॉलेज है जो कि बहुत फेमस है। और Warangal जो है अपनी गंगा जमुना तहज़ीब के लिए माना जाता है। यहाँ पे जो लोग हैं वो बहुत ही मिलनसार है और बहुत एक दूसरे को सपोर्ट करने वाले लोग हैं। और Warangal में आपको काफ़ी सारे टूरिस्ट अट्रैक्शंस मिलेंगे, जैसा कि वड्डापल्ली लेक है, भद्रकाली लेक है, और Warangal district में लखनवरम भी एक टूरिस्ट प्लेस है। और यहाँ पे बोगोता वाटरफॉल्स भी है जो कि भूपालपल्ली district में है, एटूनागर के करीब है। यहाँ पे काफ़ी सारे लोग टूरिस्ट आते हैं। और Warangal में जो रोड है वो हाईवे कनेक्ट करती है काफ़ी बड़े शहरों को, जैसा कि HYDERABAD है और अपना इधर KHAMMAM है। और Warangal के करीब जो डिस्ट्रिक्ट्स है वो है NIZAMABAD है, और HYDERABAD है, HYDERABAD से सिर्फ ये 130 की किलोमीटर की दूरी पे है। और Warangal से KHAMMAM भी करीब है, VIJAYAWADA भी करीब है। और Warangal में जो है आपको दो बड़े मेजर रेलवे स्टेशंस है, एक तो काजीपेट रेलवे स्टेशन है जो कि जंक्शन है और एक Warangal का रेलवे स्टेशन है। Warangal में दोस्तों एयरपोर्ट भी रह चुका था बहुत ज़माने पहले, जो कि मामनूर में है। वो एयरपोर्ट फ़िलहाल तो बंद है, लेकिन एक ज़माने में ये ट्रेनिंग के लिए यूज़ किया जाता था, पायलट ट्रेनिंग के लिए, और ये जो है कार्गो के लिए भी यूज़ किया जाता था। और आपको मैं बताता चलूँ Warangal के बारे में, Warangal एक ऐसा SMARTCITY है जो कि काफ़ी तेज़ी से डेवलप हो रहा है। Warangal शहर में रहने वालों को वरंगलाइट्स कहा जाता है। Warangal फेस्टिवल्स की अगर आप बात करें तो यहाँ पे कुछ फेमस फेस्टिवल्स है, जैसा कि बतुकम्मा फेस्टिवल है जो कि दसरा के टाइम पे लेडीज़ के द्वारा इसको मनाया जाता है। और दूसरा यहाँ का फेमस जो फेस्टिवल है वो है सम्मक्का सारलम्मा जातरा, जो कि मेडारम में किया जाता है। इसको मेडारम जातरा भी बोलते हैं। ये बहुत ही फेमस है Telangana में। काफ़ी दूर से हर DISTRICT से इस Telangana के यहाँ पे लोग आते हैं ये जातरा में अटेंड करने के लिए। और यहाँ के जो जानी मानी हस्तियाँ हैं काफ़ी, जो फिल्म इंडस्ट्री में काम कर चुके हैं और कर रहे हैं, जैसा कि संदीप रेड्डी वंगा जो कि एक फिल्म डायरेक्टर है, इन्होंने एक सुपर हिट फिल्म दी है तेलुगु इंडस्ट्री में जिसने तहलका मचा दिया था। उस फिल्म का नाम है अर्जुन रेड्डी, जो कि हिंदी में भी डब हुई है, कबीर सिंह के नाम से रीमेक हुई है। और यहाँ पे आपको म्यूज़िक डायरेक्टर की बात करें तो चक्री जो फेमस म्यूज़िक डायरेक्टर है वो भी Warangal से ही है। और आपको ओल्ड अगरचा पुराने जो एक्टर्स की बात करें तो वेणु माधव भी Warangal से रह चुके हैं। और पीवी नरसिम्हा राव जो कि INDIA के प्राइम मिनिस्टर थे वो भी Warangal district से ही बिलोंग करते थे। हेल्थ केयर की बात करें तो यहाँ पे हेल्थ सिस्टम बहुत अच्छा है। यहाँ पे एक महात्मा गांधी मेमोरियल हॉस्पिटल है जो एमजीएम के नाम से फेमस है। यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी सहूलत है फ्री में। और यहाँ पे एक सेंट्रल जेल था जो कि अब केसीआर जो हमारे Telangana के चीफ मिनिस्टर है, उन्होंने इस सेंट्रल जेल को यहाँ से शिफ्ट किया और उस सेंट्रल जेल की प्लेस में एक बहुत ही बड़ा मल्टीनेशनल सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल की तैयारी कर रहे हैं। तो ये था Warangal के बारे में जितना मैं जानता हूँ आप लोगों को बताया। तो मिलते हैं अगले व्लॉग में इंशाअल्लाह।